सो गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope कर सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल digital Manjit. So guys, आज की इस वीडियो के अंदर अपन देखने वाले हैं Smudge Tool, जो कि अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर कहा था कि टेक्सचर जो है आप अच्छा कर सकते हैं Smudge Tool की मदद से। तो आज वही अपन चीज देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं Smudge Tool के साथ में। Smudge Tool बेसिकली क्या करता है, मैं आपको अगर आप करके दिखाऊं तो Smudge Tool क्या करता है, लेट्स से ये देखिए हमारे पास में Smudge Tool क्या करता है, यहाँ पर आपको साफ साफ क्लियरली दिख जाएगा। मैं इसको बंद करता हूँ इस लेयर को, यहाँ पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए, अगर मैंने इस पर क्लिक किया एंड ड्रैग करता हूँ तो मैं जिस तरफ को भी ड्रैग कर रहा हूँ तो यहाँ पे उसी टाइप का एक जो है लेयर बनती जा रही है, right. So basically smudge tool का काम यही होता है और कुछ काम नहीं है Smudge Tool का, राइट। तो अब इसे टेक्सचर कैसे क्रिएट किया जा सकता है ये देखना है आज, है ना। टेक्सचर बेसिकली हम क्रिएट कर सकते हैं। देखिए टेक्सचर हमेशा ना किस टाइप के होते हैं, मैं आपको अगर आप एक एज एन एग्जांपल करके दिखाऊं तो मैं एक लेयर बना देता हूं और जूम आउट करते हैं ज़रा से। यहाँ पे मैं ब्रश का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ, जिसके अंदर अपन मैं दो तीन कलर लेने वाला हूँ और ज़्यादा नहीं, बहुत पतली पतली लाइन अपन यहाँ पे क्रिएट करेंगे ये, और एक हल्का सा लाइट कलर, इसमें ब्रश का साइज बड़ा, राइट। सो अगर अपन देखें तो ये हमारे पास में इमेज आ गई और इसको अपन जो है पूरे कैनवास के ऊपर डाल देते हैं। और अगर अपन जाएं अब Smudge Tool के ऊपर, राइट, ये होता है Smudge Tool जिसके ऊपर अपन साइज वगैरह सेट रखते हैं। अभी देखिए अगर मैं इसको क्रिएट कर रहा हूँ तो ये क्रिएट हो रहा है, राइट। अब ये टाइम ले रहा है, क्यों? क्योंकि ये काफ़ी बड़ी इमेज है तो सारे इमेजेस को सारा एक साथ में करना पड़ रहा है, राइट। ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा तो मैं इसकी जो है साइज छोटा कर देता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम ना ले। सो ये है Smudge Tool, सी दिस, मैं जिस तरफ को डाल रहा हूँ उसी तरफ को ये बैंड होता जा रहा है, राइट। और टेक्सचर बेसिकली इसी टाइप के होते हैं, जो अपने वुडन textures होते हैं वो सारे के सारे इसी टाइप के होते हैं। जैसे कि अगर मैं इसको हटाऊं तो यहाँ पे देखिए तो वही वाले सेम पैटर्न्स बन रहे हैं जिस जो कि इस तरफ को दिखा रहे हैं। तो ये बेसिकली वही वाले पैटर्न्स अपन इससे क्रिएट कर सकते हैं Smudge Tool के साथ में। अभी देखिए अगर अपन इसको करने की कोशिश करें, इसको तो पहले यहाँ पे ब्लेंड करने की कोशिश करते हैं हल्का सा, राइट। ये हो गया ब्लेंड थोड़ा सा, और टेक्सचर क्रिएट करते हैं कुछ इस टाइप से, थोड़ा सा और ज़्यादा बारीक कर लेते हैं ताकि ये सिर्फ एक ही लाइन को करे सेट।
सी सो एक काफ़ी अच्छा टेक्सचर अपने को यहाँ पे देखने को बिफोर आफ्टर देखे, अरे मैंने बिफोर आफ्टर के लिए रखा ही नहीं कुछ भी। जस्ट ए सेकेंड गाइस इसको करते हैं कंट्रोल जेड और एक बिफोर आफ्टर की मैंने कॉपी कॉपी कर ली है, ठीक है। और पहले इसको यहाँ पे ब्लेंड करने की कोशिश करते हैं। और अब इसको जो है यहाँ पे अपन टेक्सचर मेंटेन करने की कोशिश, बनाने की कोशिश करते हैं। स्ट्रेंथ अगर आप बढ़ाना चाहें, जैसे अभी बहुत कम हो रहा है राइट, तो स्ट्रेंथ बढ़ा दोगे तो ये बहुत ज़्यादा जाएगा लाइक दिस, है ना। तो स्ट्रेंथ आपको यहीं से जो है करनी है कि कितना स्ट्रेंथ आपको चाहिए, 25 या थोड़ा सा 60 अराउंड, हाँ थोड़ा सा सही लग रहा है। इससे अपन एक टेक्सचर को बना भी सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं, ठीक है। अब अगर आप देखें तो हमारे पास में काफ़ी एक अच्छा टेक्सचर अपने को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बट इसको अगर अपने को मैच कराना है ना पूरी इमेज के साथ में, तो इसको अपने को हल्का सा ब्लेंड ओवर करना पड़ेगा। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, हल्की सी इसकी ओपेसिटी करेंगे सेट, और ओपेसिटी करोगे तो अब यहाँ पे देखें तो हमारी इमेज साथ में दिख रही है। तो हम क्या करेंगे, इसकी कंट्रोल जेड एक कॉपी बनाएंगे, sorry control J not Z, control J एक कॉपी बनाएंगे, ओपेसिटी करते हैं इसकी फुल, और इसके अंदर अपन क्या कर देंगे कि इसको उसी सिर्फ उतने सेक्शन के ऊपर ही दिखाएंगे, ठीक है। तो मैं एक लासो टूल के साथ में एक रफ सिलेक्शन क्रिएट कर देता हूँ। क्रिएट हो गया, इस पे गए और इसका इन्वर्ट करने का सिलेक्शन अभी कहाँ है, इनसाइड पे, आउटसाइड का सिलेक्शन बनाना है ताकि मेरे को आउटसाइड की या फिर इसकी बनाई रखी है तो फिर अपन कंट्रोल जे कर लेते हैं। सी अब मेरे पास दो कॉपीज हो गई, एक ये वाली कॉपी है और एक ये वाली कॉपी है, ठीक है। सो ये वो तरीका है जिससे कि आप ये कर सकते हो। और इसमें थोड़ा सा अपने को यहाँ पे एजेस देखने को मिल रही हैं, तो अपन इसकी भी ओपेसिटी हल्की सी और कम कर सकते हैं, या इसकी ओपेसिटी फुल करते हैं। बट इसमें अपन क्या करेंगे, use smudge tool. Smudge tool कुछ भी कर सकता है, तो Smudge Tool पे चलते हैं। सी हल्का सा अपन यहाँ पे मैच करा पा रहे हैं उस चीज़ को, बेसिकली एज गायब करनी है अपने को, और थोड़ी सी लंबी खींच लेते हैं ताकि ये ऐसा ना लगे कि ये जो है कवर करने की कोशिश की है, लाइक दिस। इस साइड पे भी थोड़ा सा है, डन।
ओपेसिटी हल्की सॉरी स्ट्रेंथ इसकी हल्की सी कम करते हैं। सो अब अगर अपन जाके देखें यहाँ पे ऊपर के साइड में भी थोड़ी सी रह गई है तो इसको भी कर देते हैं। तो गाइस ये वो तरीका है जिससे कि अपन किसी भी चीज़ को ब्लेंड इन कर सकते हैं, राइट। और अगर अपन देखें अब यहाँ पे ब्लेंड इन तो हो गया, अब यहाँ पे अगर अपन देखें तो अपने पास में यहाँ पे एक साइड से एक लाइट आ रही थी, अगर मैं सारी इमेजेस को बंद करूँ तो यहाँ साइड से एक लाइट आ रही थी, वो लाइट अपने को यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी। एक सेकेंड, उन लेयर्स को ओपन कर लेंगे। Okay perfect. Light create करने के लिए क्या करेंगे, हम एक लेयर, नई लेयर पे जाएंगे, ब्रश टूल लेंगे और इसी का एक लाइट कलर लेके आ जाएंगे। इसका कलर है कुछ ये, और इसी का एक लाइट कलर लेंगे। और लाइट कलर लेने के लिए पहले इस कलर को सेलेक्ट किया, यहाँ पे जाएंगे अपन किस पे, ब्राइटनेस पे, और यहाँ पर जाकर के इस लाइट कलर को सेलेक्ट कर लेंगे और इसको पूरे के ऊपर यहाँ से कुछ इस टाइप, नॉट इतना ज़्यादा नहीं, स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा नहीं रखनी, ज़्यादा रखनी पर इतनी ज़्यादा नहीं, ओपेसिटी भी कम कर देंगे। सी एक काफ़ी अच्छा लुक अपने को यहाँ पे देखने को मिल रहा है अब। तो अगर अपन देखें बिफोर एंड आफ्टर तो काफ़ी एक अच्छा लुक अपने को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स अगर अपन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं clone stamp tool and smudge tool से। अच्छा, अगर किसी ने क्लोन स्टैम्प टूल वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर पहले देख लीजिएगा ताकि आपको समझ में आए कि अपन ने यहाँ पे क्या किया है सब कुछ, राइट। तो चलिए आज की हमारी ये वीडियो भी यहीं तक थी और अपन बोलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को लाइक नहीं, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।